जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, तब मुश्किल की आशा क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। दोस्तों आप सभी का स्वागत है दिल से दिल तक के इस क्लास में। आज के इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम नई सीरीज चालू कर रहे हैं, जहां पर आज हम बात करेंगे दोस्तों do as directed के बारे में। ये do as directed के वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए और क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, दोनों ही बोर्ड्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये do as directed के वीडियो किसी भी क्लास के लिए सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की सारी क्लासेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस होने वाले हैं। तो आज से हमने ये सीरीज चालू कर दी है। हम लगभग लगभग 10 से 12 वीडियोस कवर करेंगे इन सीरीज के अंदर। तो डेली के डेली वीडियोस अपलोड होना शुरू होंगे, तो आप एक एक करके सारे वीडियोस को देखिए। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली इस चैनल को करिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर करने की कोशिश कीजिए। चलिए आज हमने पांच क्वेश्चन ही रखे, इन पांच क्वेश्चंस को हम कवर करते हैं एक एक करके। कॉन्सेप्ट लिखते चलिएगा, हर एक क्वेश्चंस का राइट आंसर नोट करते चलिएगा। किसी भी किसी भी क्वेश्चंस को और कोई भी कॉन्सेप्ट को आपको मिस नहीं करना है। बहुत अच्छे से मैं बताने की कोशिश करूंगा। चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन से। आज पार्ट वन है do as directed का, बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज है ये। तो चलिए देखते हैं। पहला सवाल लिखा, I live in Mandsaur, frame a question beginning with where. दोस्तों इस सवाल में कहा है, इस सवाल में आपको इसने कह रखा है कि आपको क्वेश्चन बनाना है किससे, वेयर से। वेयर से क्वेश्चन बनाना है, इसने आंसर दे दिया है I live in Mandsaur. तो देखिए दोस्तों, जब भी आपको किसी भी डब्ल्यू एच वर्ड से क्वेश्चन बनाना हो, सुनते चलिएगा, जब भी दोस्तों आपको किसी भी डब्ल्यू एच वर्ड से क्वेश्चन बनाना हो, अब आपने देखा वेयर, वेयर कौन सा वर्ड है दोस्तों, वेयर डब्ल्यू एच वर्ड है। तो जब भी आपको किसी भी डब्ल्यू एच वर्ड से क्वेश्चन बनाना है तो उसका नियम मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। सबसे पहले आप क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे, यानी सबसे पहले इसको नोट करिए, करते चलेगा। एक क्वेश्चन के बाद मैं इसको मिटाता चलूंगा, यानी हटाता चलूंगा। क्वेश्चन वर्ड, क्वेश्चन वर्ड के बाद दोस्तों आप लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद दोस्तों आप लिखेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद दोस्तों आप लिखेंगे मेन वर्ब, मेन वर्ब के बाद आगे आने वाली जो भी चीज़ है उसको आप लिखेंगे और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूलेंगे। यदि आपको किसी भी सवाल में क्वेश्चन वर्ड कहने के लिए कहता है, क्वेश्चन वर्ड बनाने के लिए कहता है, चाहे वेयर से कहे, व्हाट से कहे, हुम से कहे, किसी भी शब्द से कहे, अगर आपको डब्ल्यू एच वर्ड है तो आप डेफिनेटली वहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। यदि आपने क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया तो आपका नंबर डिडक्ट हो सकता है। दोस्तों जब भी हम क्वेश्चन वर्ड की बात करते हैं तो क्वेश्चन वर्ड ऐसे वर्ड होते हैं जो कि सवाल पूछने का काम करते हैं। तो आप लिख सकते हैं दोस्तों, क्वेश्चन वर्ड ऐसे वर्ड होते हैं जो कि सवाल पूछने का काम करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन वर्ड हमेशा क्या करेंगे दोस्तों, ये सवाल पूछने का काम करेंगे। तो चलिए इसमें कह रहा I live in Mandsaur, मैं मंदसौर में रहता हूँ। तो आपको वेयर से क्वेश्चन बनाना है तो आपको इसका क्वेश्चन बनाना पड़ेगा कि मैं कहाँ रहता हूँ, मैं कहाँ रहता हूँ। इसके लिए बहुत सिंपल है, आपने बचपन से इसको पढ़ा भी होगा, कई बार आपसे बचपन के अंदर पूछा गया वेयर do you live, आप कहाँ रहते हैं। तो सबसे पहले मुझे क्या लिखना पड़ेगा, question word, question word. Question word के बाद हमने देखा आई के साथ फर्स्ट फॉर्म लगा है, इसका मतलब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट में हमने कहा कि आई, आई के साथ आप क्या लगाएंगे दोस्तों, आई के साथ आप डू का यूज करेंगे। तो इसमें कहा गया where do you live, where do you live. तो आप देखिए वेयर do you live, तो इसमें प्रश्न बनाया मैंने, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखा, क्वेश्चन वर्ड के बाद देखिए दोस्तों हेल्पिंग वर्ब लिखा, हेल्पिंग वर्ब के बाद हमने सब्जेक्ट लिखा और सब्जेक्ट के बाद देखिए मेन वर्ब लिखा। इसके बाद कुछ और शब्द नहीं है, एक्स्ट्रा शब्द नहीं है, तो क्वेश्चन मार्क लगा दिया। पहला शब्द बहुत आसानी के साथ पहला सेंटेंस बन चुका है, वेयर do you live इसका आंसर होगा। चलिए अब चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ। लिखा है perhaps the principal is busy in his office, शायद प्रिंसिपल अपने ऑफिस में बिजी हो। Rewrite the using, rewrite the sentence using correct modal, इसमें आपको करेक्ट मॉडल का यूज करना है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको मैं हटाता हूँ, इसको आप नोट कर लिए होंगे मैं उम्मीद करता हूँ। चलिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी हम बात करते हैं दोस्तों मॉडल की, जब भी हम बात करते हैं मॉडल की, तो मॉडल दोस्तों इंग्लिश में हमें हमेशा लिख लीजिए represent the mood, represent the mood. Modal English में दोस्तों हमेशा मूड को रिप्रेजेंट करने का काम करते हैं, आपका इंटेंशन, आपका पॉइंट ऑफ व्यू रिप्रेजेंट करते हैं। तो मॉडल हमेशा क्या करते हैं दोस्तों, मूड को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी किसी भी इंसान का किस पर्टिकुलर टाइम पर किस प्रकार का मूड है, मूड है ये बताने का काम कौन करता है दोस्तों, ये बताने का काम मॉडल करते हैं इंग्लिश में। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर लिखा है परहैप्स, परहैप्स का मतलब होता है दोस्तों शायद, परहैप्स का मतलब होता है शायद। अब यहाँ आपको मॉडल से रिप्लेस करना है, तो एक और मॉडल होता है दोस्तों जिसका मतलब होता है शायद, तो इसी से अगर आप रिप्लेस कर देंगे उसी मॉडल से जो इसका मतलब होता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर आपको दोबारा सेंटेंस जो है वो इक्वल हो जाएगा। तो हमने कहा इसको रिप्लेस करने के लिए हम एक मॉडल लेकर आते हैं मे बी। मे बी का मतलब भी शायद ही होता है। तो इसमें आप जब इसको बनाएंगे तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, तो सब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है दोस्तों प्रिंसिपल। इसके बाद आप वर्ब लिखेंगे, नहीं मॉडल हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे। The principal may be, the principal may be busy, the principal may be busy in his office, the principal may be busy in his office. तो ये देखिए बहुत आसानी के साथ दोस्तों हमने इस सेंटेंस को बना दिया। मे बी से परहैप्स को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया, और यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट लिखा, सब्जेक्ट के बाद आएगा मॉडल हेल्पिंग वर्ब। तो दूसरे क्वेश्चन का भी आंसर हमने दे दिया है। यहाँ पर मे बी का मतलब भी शायद होता है, परहैप्स का मतलब भी शायद होता है। तो काफ़ी आसानी के साथ ये दूसरा सेंटेंस बन चुका है। नोट कर लीजिए दूसरे का answer, the principal may be busy in his office. चलिए तीसरे सवाल पर चलते हैं। तीसरा सवाल दोस्तों बहुत आसान है। He is working very hard these days, वह इन दिनों बहुत कठिन परिश्रम कर रहा है। He wants to stand first in the class, वह एक, एक क्लास के अंदर फर्स्ट आना चाहता है, इस वजह से वह इन दिनों बहुत कठिन परिश्रम कर रहा है। Combine the pair of sentence with to infinitive, to infinitive के साथ सेंटेंस को कंबाइन करता, करना है। दोस्तों जब भी हम इन्फिनेटिव की बात करते हैं, नोट कीजिएगा, जब भी हम इन्फिनेटिव की बात करते हैं दोस्तों तो इन्फिनेटिव के अंदर कोई action yet to be done होता है। लिख लीजिए, कोई action yet to be done होता है, यानी कोई भी एक्शन अभी पूरा नहीं हुआ, पूरा होना अभी बाकी है। यदि हम टू प्लस we one की बात करें तो टू प्लस we one हमें यह बताता है कि कोई भी एक्शन अभी पूरा नहीं हुआ, पूरा होना अभी बाकी है। इसको हम क्या कहते हैं? इन्फिनेटिव। दोस्तों इन्फिनेटिव दो प्रकार के होते हैं। पहला इन्फिनेटिव नोट कर लीजिए दोस्तों, फुल इन्फिनेटिव। पहला इन्फिनेटिव नोट कीजिए, फुल इन्फिनेटिव। जब भी हम फुल इन्फिनेटिव की बात करते हैं तो फुल इन्फिनेटिव होता है दोस्तों टू के साथ we one, to के साथ we one लगाकर फुल इन्फिनेटिव बनाया जाता है। और जब भी दोस्तों हम वेयर इन्फिनेटिव की बात करते हैं, इन्फिनेटिव का दूसरा टाइप होता है दोस्तों वेयर इन्फिनेटिव। वेयर इन्फिनेटिव में दोस्तों टू के साथ we one लगाया जाता है, टू को गायब कर दिया जाता है, यानी वेयर इन्फिनेटिव में सिर्फ और सिर्फ we one आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। इस वेयर का मतलब आप लिख लीजिए दोस्तों, इंग्लिश में इस वेयर का मतलब होता है विथआउट, यानी बिना, तो बिना टू के, तो वेयर का मतलब विथआउट। तो तीसरा सवाल बहुत ज़्यादा आसान है दोस्तों, इसका आंसर मैं यहाँ लिख रहा हूँ। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ही is working. पहले सवाल को आप एज it is लिखेंगे, he is working very hard, he is working very hard these days, he is working very hard these days to stand, to stand first in the class, to stand first in the class, to stand first in the class. तो ये देखिए हमने दोस्तों इसमें टू इन्फिनेटिव का यूज कर दिया, ये रहा टू इन्फिनेटिव, टू के साथ we one, और ये सेंटेंस का आंसर बन गया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों अपने तीन सवालों के आंसर ठीक ठीक बना लिए होंगे। अब हम चौथे सवाल की बात आपसे करना चाहेंगे। चलिए तो इसको नोट कर लीजिए, तीन सवालों के आंसर हो चुके हैं। चलिए फोर्थ सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं, चौथे सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। तो चौथा सवाल दोस्तों कह क्या रहा, देखिए, they supported me change into negative. दोस्तों निगेटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर की जब भी हम बात करते हैं तो निगेटिव सेंटेंस ऐसे सेंटेंस होते हैं जिनमें नॉट लगा होता है और लिखा है दे सपोर्टेड मी। दोस्तों जब भी कभी सब्जेक्ट के बाद, जब भी कभी सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आए तो दोस्तों उस टेंस को आप कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस, उस टेंस को आप कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस। और सपोर्टेड जो है वो सपोर्ट की सेकंड फॉर्म है, उस टेंस को कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस। इसका निगेटिव बनाने के लिए, इसका निगेटिव पास्ट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले सब्जेक्ट लिखा जाएगा और एक हेल्पिंग वर्ब लेकर आएँगे पास्ट इंडेफिनिट की जो होती है डिड. इसके बाद दोस्तों इसके आप हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद दोस्तों आप नॉट लगाएँगे और इसके तुरंत बाद दोस्तों आप मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ यूज करेंगे। निगेटिव में मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज की जाती है, फर्स्ट फॉर्म। तो चलिए इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग इसका निगेटिव बनाइए। तो दे सपोर्टेड मी, तो इसका निगेटिव बनेगा, आंसर लिखिएगा they did not, they did not. देखिए did helping verb लेकर आए हमने, they did not सपोर्ट, अब यहाँ सपोर्टेड से क्या हो जाएगा, support. They did not support me, this is the right answer. तो चौथे सवाल का आंसर बेहद आसानी के साथ बन गया। ये वाला स्ट्रक्चर याद रखिएगा पास्ट इंडेफिनिट का निगेटिव बनाने के लिए, ये वाला स्ट्रक्चर याद रखिएगा पास्ट इंडेफिनिट का निगेटिव बनाने के लिए। लास्ट सवाल, the police arrested him change into present perfect tense. दोस्तों एक बात नोट, नोट कीजिएगा, इंग्लिश में पांच पी हमेशा दोस्तों प्लूरल होते हैं। लिख लीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। यहाँ पर पुलिस के साथ बहुत सारे लोग इसका प्रेजेंट परफेक्ट बनाने के लिए हैज का यूज करेंगे, तो लिख लीजिए दोस्तों, जब भी हम पाँच पी की बात करते हैं तो पाँच पी हमेशा व हमेशा इंग्लिश में दोस्तों प्लूरल होते हैं। पहला लिख लीजिए, पहला पी होता है दोस्तों पुलिस, पुलिस वर्ड दोस्तों प्लूरल होता है। इसके अलावा लिख लीजिए पब्लिक, इसके अलावा लिख लीजिए दोस्तों पीजेंट्री, पीजेंट्री, इसके अलावा लिख लीजिए दोस्तों पोल्ट्री, पोल्ट्री, और इसके अलावा दोस्तों लिख लीजिए पीपल। तो पुलिस में ये पांच पी दोस्तों, ये पांच पी हमेशा इंग्लिश में प्लूरल होते हैं, पुलिस, पब्लिक, पीजेंट्री, पोल्ट्री और पीपल। इस पीजेंट्री का मतलब आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इस पीजेंट्री का मतलब होता है किसान वर्ग, ठीक है। तो चलिए इसका इसका बनाते हैं प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब होती है दोस्तों हैज और हैव. तो प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब आप नोट कर सकते हैं हैज और हैव. जब भी हम हैज की बात करते हैं तो हैज का यूज़ प्लूरल सब्जेक्ट के लिए, हैज का यूज सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो द पुलिस, तो अभी अभी आपको बताया पुलिस कैसा है दोस्तों, पुलिस हमेशा क्या होता है, पांच पी हमेशा प्लूरल होते हैं। तो पुलिस जो है वो प्लूरल को दिखा रहा है, इस वजह से इसके साथ आप हैव का प्रयोग करेंगे। द पुलिस हैव अरेस्टेड. और प्रेजेंट परफेक्ट में दोस्तों मेन वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। मेन वर्ब की हमेशा कौन सी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म। तो इसका हमने सवाल बनाया, इसका आंसर बनाया, the police have arrested him. This is the practice of this day. आज के दिन की ये शानदार प्रैक्टिस रही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने इस प्रैक्टिस को बेहतरीन ढंग से सीखा होगा। इस इन वीडियोस में एक एक कॉन्सेप्ट को आपने अपनी नोटबुक में नोट किया होगा। लगभग 12-13 वीडियो के अंदर हम लगभग 100 से 150 कॉन्सेप्ट सीख जाएंगे, 100 से 150 कॉन्सेप्ट्स को लर्न कर जाएंगे, तब वहाँ पर आपको कोई भी समस्या नहीं होगी बोर्ड्स के अंदर। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को मैक्सिमम मित्रों तक शेयर करिए, नहीं अच्छा लगा तो भी शेयर करिए, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Thank you, have a nice day, welcome.